Hello and जय हिंद student, welcome back to your own channel sirtarunrupani। और आज बिगिन करने जा रहे हैं genetics. हाँ, आप पूछेंगे genetics, हाँ genetics को हम फिनिश करेंगे, यस एंटायर चैप्टर फिनिश कर देंगे बहुत ही फास्ट स्पीड पे। तैयार हो जाइए क्योंकि genetics का आपको सिर्फ जी मालूम है, सही कह रहा हूं, अभी डिटेल में समझेंगे एंटायर genetics को। तो genetics, हाँ genetics है क्या? तो genetics की जब हम बात करते हैं तो हमें हेरिडिटी की बात करनी चाहिए। हाँ, जैसे आप हैं, जैसे तुम हो, तुम्हारी आंखें, हाँ हाँ तुम्हारी आंखें, तुम्हारे बाल, तुम्हारे आईब्रोज तुम्हारी मम्मी जैसे मिल रहे हैं। अगर कोई तुम्हें ऐसा कहे तो बुरा मत मानिए, क्योंकि वो आपको हेरिडिटी बता रहा है। तो हेरिडिटी क्या है? हेरिडिटी है ट्रांसमिशन ऑफ बॉडी फीचर्स। आपको जो बॉडी फीचर मिले हैं, हाँ आंखें वही हैं, दो आंखें जैसे सबके पास होती हैं, ठीक है, हेयर भी वैसे ही है, बट उनका स्टाइलिंग, हाँ उनका जैसे हेयर का कहूं तो हेयर का शेप, हाँ सही सुना, हेयर करली है कि स्ट्रेट है, आईब्रोज का शेप, ये सब कुछ आपको मिले हैं आपके पेरेंट्स के साथ, कुछ सिमिलरिटीज और कुछ डिफरेंशिएशन के साथ। इसी की स्टडी करता है genetics. तो genetics बताता है कि क्या फीचर्स हमें मिले हैं हमारे पेरेंट्स से और उनसे related laws, laws of genetics. आइए, कौन है ये व्यक्ति जिसने इसके बारे में हमें पहले बताया? तो वो थे ग्रिगोर मेंडल। ग्रिगोर मेंडल एक मॉन्क थे। हाँ, ये स्वयं भी, ये स्वयं भी आगे बढ़ करके टीचर बनना चाहते थे, बट ऐसा हो नहीं पाया। और बट आपको बता दूं, इन्होंने बाय चांस, बाय चांस कहूं, इन्होंने रिसर्च करना शुरू किया, पी प्लांट पर रिसर्च करना शुरू किया और उसमें चेंजेस को नोट करते गए। लेटर ऑन इन्हीं के द्वारा बनाया गया लॉ ऑफ genetics. आइए समझते हैं मेंडल्स लॉ ऑफ इनहेरिटेंस। दो बेसिक हम पहले टॉपिक समझ करके इनके, हाँ आज आप बता दें कि genetics आज बहुत इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट हो चुका है। शायद आने वाले दिनों में अगर तुम्हें कोई बोले कि जो हस्बैंड वाइफ हैं, हाँ कपल हैं, वो डिसाइड कर लेंगे कि मेरी आने वाली संतान कैसी हो। जैसे किसी को चाहिए कि मुझे ब्रूस ली जैसा, हाँ, नाम सुना होगा ना, ब्रूस ली जैसा बच्चा चाहिए, तो वो संभव हो पाएगा। सही कह रहा हूं, मुझे दारा सिंह जैसा न्यूबॉर्न बेबी चाहिए, उसके गुण चाहिए उसके अंदर, सच में। तो खैर ये बहुत ही एडवांस स्टेज हो जाएगा।
आपको तो शायद ये भी जानकारी होनी चाहिए कि एक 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 चिप बन रही है जो ब्रेन में इंसर्ट की जाएगी, जिससे आप जेनेटिकली वैसे ही बिहेव करेंगे। बाप रे, तो साइंस इज इज उसकी कोई लिमिटेशन नहीं है। तो जब ये डेवलप किया गया, लॉ ऑफ इनहेरिटेंस डेवलप किया गया, तो सोचा गया कि अब हम जेनेटिक इंजीनियरिंग कर पाएंगे, हम ऐसे नए जीन्स पैदा कर पाएंगे, हाँ, जिनको बदला जा सकता है। वैसे ही जो बैक्टीरिया में किया जा रहा था, अब वो इंसानों में किया जा सकता है। सच कह रहा हूं। तो एक ऐसी टेक्निक है जिससे जेनेटिक कॉन्स्टिट्यूशन को चेंज किया जाता है, आपके शरीर के जीन्स को बदला जा सकता है। सच कह रहा हूं। और कहां इस्तेमाल है? आ, इस्तेमाल है, इसका यूज है जेनेटिक काउंसलिंग में। आपको पता होना चाहिए कि जो हस्बैंड वाइफ, हाँ, मैरिज कर रहे हैं आजकल, पहले क्या कर रहे हैं, पता लगा रहे हैं कि कहीं उनको कोई ब्लीडर डिजीज तो नहीं है, कहीं उनमें कोई ऐसा जेनेटिक डिसऑर्डर तो नहीं है। तो रियल फैक्ट है, वैसे मैं बता दूं। और उसको स्टडी करने के बाद यह साइंटिफिक तरीके से क्या कर रहे हैं, न्यूबॉर्न को पैदा कर रहे हैं, जिससे उनमें वो डिजीज जो मदर और फादर में है उसमें ट्रांसफर ना हो। जैसे एग्जांपल देता हूं, थैलेसीमिया या सिकल सेल एनीमिया। हाँ, तो जेनेटिक काउंसिल काउंसलिंग करके ऐसा संभव है। आइए अब आता है वर्ड, बार बार आ रहा था शब्द की हेरिडिटी। तो ये हेरिडिटी शब्द का मतलब क्या है? इसका मतलब है ट्रांसमिशन। कीवर्ड है इसके लिए, point to be noted, transmission. किसका transmission? Transmission of genetically based characteristics from parents to offspring. मतलब पेरेंट्स से ऑफस्प्रिंग तक। मैंने बताया कि तुम्हारी बात करता हूं कि तुम्हारी आंखें तुम्हारी मम्मी जैसी हैं, अरे तुम्हारे बाल जो है ना वो तुम्हारे पापा जैसे हैं, तुम्हारे होंठ जो है। तो ये क्या बता क्या रहे हैं हम लोग? हम आपको बता रहे हैं कि क्या कैरेक्टर्स, क्या ऐसे कैरेक्टर्स हैं, क्या ऐसे फीचर्स हैं जो हमको मिले हैं हमारे पेरेंट्स से। क्या लगता है उनको कहां से मिले होंगे? सिमिलरली उनके पेरेंट्स से। तो ऐसा क्या हो रहा है, ट्रांसमिशन चलता चला आ रहा है। क्या हम एकदम सेम है? ना ना, हम एकदम सेम नहीं है। स्लाइट वेरिएशंस के साथ हम क्या हो रहे हैं, बदल रहे हैं। तो हम सब, यस, मैं और आप क्या है, होमोसेपियंस में आते हैं। किसमें आते हैं? होमोसेपियंस में आते हैं। ये होमोसेपियंस क्या होता है सर? अगर आप मुझसे पूछेंगे होमोसेपियंस तो मैं कहूंगा ओ ओ, तो मैं कहूंगा होमोसेपियंस हमारी स्पीशीज का नाम है। हाँ, हमारी स्पीशीज, ह्यूमन स्पीशीज को कहते हैं होमोसेपियंस। आइए, तो हमारी स्पीशीज में जो करेक्टर्स हैं, ट्रेट्स हैं, वो हमें मिल रहे हैं, ठीक है। ध्यान ये देना है कि जितने भी ट्रेट्स, रेसेस, ट्राइब्स, ये जितने भी हैं वो एक से अनेक बनने के वजह से हुए हैं। हाँ, क्रॉस ब्रीड करने की वजह से हुए हैं। तो हर एक में कुछ सिमिलैरिटी मिलेगी और कुछ डिफरेंस मिलेगा। आपकी फैमिली में ही आप चाहे तो देख सकते हैं, सच कह रहा हूं, तुम्हारे अपनी फैमिली में ही अपने ब्रदर को देख लो, अपने सिस्टर को देख लो, मदर फादर को देख लो, उनके फादर के ब्रदर को देखो। मां की कभी सिस्टर को देखा है क्या? मौसी को देखा है क्या? नहीं देखा है। आज मेरे कहने पे मौसी का वो फोटो देखो और मां का फोटो देखो, या मां की जो पुरानी तस्वीर है और मौसी की पुरानी तस्वीर है साथ रख के देख लो। मेरे कहने पे अगर यकीन ना हो रहा हो तो मैं आश्चर्य होगा, दोनों एक जैसी दिख रही होंगी। तो क्या बताना चाहते हैं? वेरिएशंस। तो सिमिलरिटी और वेरिएशंस साथ में चल रहे हैं। हमारे अंदर, हमारी बॉडी में जो स्मॉल स्मॉल डिफरेंसेस हैं, आंखें मैंने कहा दो हैं, पर आंखों का शेप, आंखों का डिजाइन थोड़ा सा वेरी कर जा रहा है। बाल तो सबको एक ही जैसे हैं, बट बाल को किस तरीके से हम कैरी ऑन कर रहे हैं, बाल का शेप क्या है, इन सबसे क्या हो रहा है, डिफरेंसेस पैदा हो जा रहे हैं। तो सेम स्पीशीज में होने वाले जो स्मॉल डिफरेंसेस हैं उनको कहा गया है वेरिएशंस। आप रेयरली देखेंगे कि दो एग्जैक्टली सेम मिलेंगे, वो ट्विंस के केस में ही पॉसिबल होगा। तो कौन है ये जो बदलाव ला रहा है? जी, यह है जीन्स। क्या कीवर्ड मैंने बोला? Who is causing this changes in our, आपके मेरे अंदर जो बदलाव है ये कौन ला रहा है? तो जीन्स ला रहा है। आइए थोड़ा सा और समझ के जीन्स के बारे में डिटेल से जानेंगे। तो कैरेक्टर्स एंड ट्रेट्स ये क्या होते हैं? जो इनहेरिटेबल फीचर है। क्या कीवर्ड है? इनहेरिटेबल फीचर, इन्हें कहते हैं हम कैरेक्टर है। जो फीचर, जैसे मैंने कहा आंखें, आंखों का कलर, आईब्रोज, ठीक है, लिप्स, लिप्स का शेप, ये क्या है? ये फीचर है। तो ये फीचर हमें कहां से मिल रहा है? हमारे पेरेंट्स से मिल रहा है। ये है करेक्टर। पर इसी करेक्टर में ध्यान दीजिएगा, इसी करेक्टर का अल्टरनेट रूप, अल्टरनेट मतलब होता है कई सारे रूप। मैंने कहा आईब्रो के शेप अलग-अलग हो सकते हैं, हेयर का शेप अलग-अलग हो सकता है, इवन हेयर कलर भी अलग-अलग हो सकता है, सिल्की हेयर हो सकते हैं, यस, ब्राउनिश हो सकते हैं, ब्लैकिश हेयर हो सकते हैं। तो ये है अल्टरनेटिव फॉर्म ऑफ करेक्टर। उसी करेक्टर के, जैसे मैंने कहा कलर ऑफ द आई, तो आई का कलर ब्राउन भी हो सकता है, ब्लैक भी हो सकता है। हाँ भाई, ऋतिक रोशन को सोच लो, क्या कहते हो, ऐश्वर्या राय को सोच लो, क्या ब्लैक आईज है उन दोनों की? ना ना, समझ गए ना। तो वो क्या है? यस, वो ट्रेट है। ट्रेट बताता है क्या टाइप, क्या डिफरेंट डिफरेंट क्या है फॉर्म्स हैं। जैसे मैंने अभी थोड़ी देर पहले बताया, कलर ऑफ आई एक कैरेक्टर है, जबकि ब्राउन होना, ब्लैक होना, ब्लू होना, ये उसका ट्रेट है। आइए देखते हैं क्रोमोसोम को। एक ऐसा पिक्चर, एक ऐसा फोटोग्राफ, ध्यान से सुनिएगा, एक ऐसा फोटोग्राफ जिसमें हम क्या करें, सारे क्रोमोसोम्स को यस आपके सामने रख दें, उसको कहते हैं कैरियोटाइप। क्या कहते हैं उसे? कैरियो। जब भी वर्ड कैरियो आए, एक वर्ड याद रख लीजिए, न्यूक्लियस। क्या वर्ड है कैरियो शब्द के लिए? न्यूक्लियस। मैं हाईलाइट कर रहा हूं वर्ड तुम लोगों के लिए, न्यूक्लियस। तो कैरियोटाइप मतलब न्यूक्लियस के रिलेटेड है, ठीक है। और कैरियोकाइनेसिस याद आया? कैरियोकाइनेसिस फर्स्ट चैप्टर में हमने पढ़ा था, दैट इज ब्रेकडाउन या डिवीजन ऑफ न्यूक्लियस। तो ये क्या है? ये कैरियोटाइप है, ठीक है। कैरियोटाइप क्या बताता है? बताता है किस तरीके से क्रोमोसोम्स को अरेंज किया गया है according to their shape and size. आप देख पा रहे होंगे पहले 22 क्रोमोसोम्स के पेयर, क्या 22 पेयर बोला मैंने, क्योंकि क्रोमोसोम्स जब भी होंगे तो पेयर में होंगे, कभी अकेला नहीं होगा। क्या पेयर में होंगे? देखिए ये रहा पेयर में, पहला दूसरा, तो पहले 22, पहले फर्स्ट 22 क्रोमोसोम्स को हम लोग कहते हैं ऑटोसोम्स। क्या कहते हैं? ऑटो। ऑटो मतलब होता है सेम, ऑटो मतलब सेम, सोम मतलब क्रोमोसोम, सो ऑटोसोम। पहले 22 क्रोमोसोम आपको आपके फिजिकल फीचर्स को लाते हैं, आपकी हाइट, वेट, कलर, आईज का कलर, हेयर का कलर, नोज, कान, ये सब फीचर्स आपको कौन दे रहे हैं? ऑटोसोम्स दे रहे हैं। तो बचा कौन? ये ट्वेंटी थर्ड पेयर। यही डिसाइड करता है कि आप फीमेल बनेंगे कि मेल बनेंगे। एक्स एक्स होगा, दोनों सिमिलर होंगे तो फीमेल और डिफरेंट होंगे तो मेल बन जाएंगे। समझ गए? इसका मतलब लड़कों में कौन सा मौजूद है क्रोमोसोम? एक्स वाई, और गर्ल्स में क्या है, फीमेल में क्या है? X x. चलिए, तो एक कैरियोटाइप से आप देख पा रहे हैं सारा, ठीक है, एक इमेज पे आप देख पा रहे हैं। याद रखिएगा हमारे क्रोमोसोम्स नंबर फिक्स हैं। कितने क्रोमोसोम्स हमारे पास? 46। मैंने कहा था 23 पेयर। कितने? 23 पेयर। याद रखिएगा क्रोमोसोम्स होमोलोगस होते हैं। सर ये होमो क्या मतलब होता है? होमो मतलब होता है सिमिलर। तो होमोलोगस पेयर मतलब होता है जब भी क्रोमोसोम, क्रोमोसोम्स अकर करते हैं, पाए जाते हैं, तो वो पेयर में पाए जाते हैं, इवन नंबर में पाए जाते हैं, ठीक है। क्यों मैंने कहा क्यों इवन नंबर होते हैं? बिकॉज वो कभी भी सिंगुलर नहीं पाए जाते हैं, कभी भी क्रोमोसोम सिंगल नहीं पाए जाते हैं, बल्कि पेयर में पाए जाते हैं। ध्यान दिया आपने? और हमें कहां से मिलते हैं वो? वन फ्रॉम ईच पेरेंट, क्योंकि एक क्रोमोसोम हमें अगर मदर से मिल रहा है तो एक क्रोमोसोम हमें हमारे पेरेंट से मिल रहा है, फादर से मिल रहा है। तो 23, 23 क्रोमोसोम्स हमें मिलते हैं। नतीजा 46 क्रोमोसोम। तो मेरे पास और आपके पास भी कितने क्रोमोसोम हैं? 46, 46। क्लियर? तो क्रोमोसोम्स जब हम डिस्कस कर रहे थे एक जैसे होते हैं, same in shape same in size होते हैं, तो हम इसे कहते हैं होमोलोगस क्रोमोसोम्स। और पहले 22 को मैंने डिस्कस किया, क्या कहते हैं, ऑटोसोम्स। और ट्वेंटी थर्ड वाले को, लास्ट पेयर को कहते हैं हम लोग सेक्स क्रोमोसोम। क्या? सेक्स क्रोमोसोम, क्योंकि वो बताता है आपका मेल या फीमेल होना। अब वही डिसाइड करता है कि तू लड़का बनेगा कि लड़की। ठीक है, आइए आगे बढ़ जाते हैं। अब आते हैं इसी को समझाते हैं किसका दोष है, लड़का है लड़की में। क्या मम्मी का दोष है लड़के पैदा हो रहे हैं या लड़कियां पैदा हो रही है? जी नहीं, ये गलतफहमी है पूरे समाज की, पूरे सोसाइटी में ये एक मिथ्या है, ये गलत चीज है, सोच है। यस, ध्यान से देखिए, ये है फादर और ये है मदर, और इक्वल चांसेस ऑफ बॉय और अ गर्ल चाइल्ड होने का है, क्योंकि दोनों से एक एक, फादर से एक एक्स, फादर से एक एक्स। देखिए फादर से एक्स क्रोमोसोम है मिल रहे हैं, मां से भी एक्स ही मिल पाएगा। तो जैसे ही सेम नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स होंगे, सिमिलर होंगे, जैसे ही सिमिलर होंगे तो गर्ल चाइल्ड हो जाएगी, गर्ल चाइल्ड हो जाएगी। देखा आपने, देखा डॉटर हो गई, गर्ल चाइल्ड हो गई। पर जैसे ही वाई क्रोमोसोम फादर ने दिया और मदर के तो एक्स ही क्रोमोसोम मिलने हैं हर हाल में, तो क्या हो जाएगा, एक्स वाई हो गया, डिसिमिलर हो गया। जैसे ही डिसिमिलर, डिसिमिलर क्रोमोसोम्स मिले, बन गया son. Equal number of boy and girl होने की चांसेस होती हैं। None of them is responsible. ध्यान दीजिएगा, कोई एक जना रिस्पॉन्सिबल नहीं है। क्रोमोसोम्स क्या करते हैं, क्या कैरी करते हैं? तो क्रोमोसोम्स ही जीन्स कैरी करते हैं। सर ये जीन्स है क्या? अब आपको बहुत डिटेल में समझना पड़ेगा। जीन्स ही, जीन्स ही डिसाइड करते हैं कि आपके बॉडी का शेप, कलर, फीचर कैसा होगा। अब आप कहेंगे सर मैं तो टॉल हूं, मेरे पापा भी टॉल हैं। हाँ, यही तो जीन्स बताता है। क्या कहा? यही तो जीन्स बताता है। जीन्स सिर्फ इतना नहीं बताता है आपका फिजिकल अपीयरेंस कैसा होगा, बल्कि आपका ओवरऑल, आपका ओवरऑल फिजिकल पर्सनैलिटी कैसी होगी, ये सब कुछ किसी एक चीज पर डिपेंड है, वो है जीन। आइए, जीन शब्द को सबसे पहले किसने खोजा? सबसे पहले जीन शब्द को एक जेनेसिस्ट ने खोजा, नाम है विलियम जोहानसन। हाँ, ये एक महान साइंटिस्ट हैं विलियम जोहानसन, जिन्होंने इसको डिस्कवर किया। इन्होंने इसकी डेफिनेशन क्या दी? What parent passed to offspring. Parent अपने ऑफस्प्रिंग, हाँ संतान को कहते हैं, अपने ऑफस्प्रिंग को क्या पास ऑन करते हैं, उसी का नाम रखा गया है जीन्स।
आइए अब जीन को भी, हाँ, या जीन्स को भी देखते हैं किस तरह से एलीलीज बन जाते हैं। हर जीन के दो अल्टरनेटिव फॉर्म होते हैं, किसी एक जीन के दो अल्टरनेटिव रूप होते हैं, डिफरेंट डिफरेंट रूप होते हैं, हम इन्हें कहते हैं एलीलीज। जरा देखिए दोनों आपको एक जैसा दिख रहा होगा। अब आप देखिए पहला जीन और ये दूसरा जीन, देखने में दोनों एक जैसे दिख रहे होंगे, एक जैसा स्ट्रक्चर है, एक जैसा शेप है, पर आप देखिए अरेंजमेंट उसका क्या है, अलग अलग है। ठीक है, हम इसे कहते हैं क्या, एलिलीज। एलिलीज में क्या बताते हैं, एलिलीज में बताते हैं अल्टरनेटिव फॉर्म ऑफ जीन्स। याद रखिएगा सिर्फ दो ही अल्टरनेटिव फॉर्म्स अवेलेबल होते हैं, हर जीन्स के दो अल्टरनेटिव फॉर्म अवेलेबल हैं। अब आप देख पा रहे होंगे यहां पर भी P है, यहां पर भी P मौजूद है, अगेन A है, A है, बट यहां पर कैपिटल B है जो कि डोमिनेंट एलिली है। याद रखिएगा कैपिटल लेटर अगर कहीं पे लिखा है तो वो बता देता है कि वो एक डोमिनेंट, क्या डोमिनेंट एलिली है। जैसे ही डोमिनेंट शब्द का मतलब आए, इसका मतलब है वो जो आने वाली जनरेशन तक पास ऑन होने वाला है, एक ऐसा फीचर जो आने वाली जनरेशन को मिलेगा, ये डोमिनेंट है। ठीक है, और रिसेसिव मतलब वो जो सप्रेस्ड हो जाएगा। देखिए स्मॉल भी है यहां पर, ठीक है ना। जब दोनों सेम होते हैं, जैसे देखिए दोनों कैपिटल पी है, हम इसे कहते हैं होमोजाइगस। क्या कहते हैं, होमो वर्ड क्यों है बार बार, होमो मतलब सिमिलर, और Z Y G O U S homozygous, अर्थात सिमिलर स्पीशी, सिमिलर एलिलीज हैं। देखिए दोनों में क्या है, सेम ही, सेम ही जीन्स टाइप है, दोनों में सेम जीन्स टाइप है, दोनों में पी पी कैपिटल है। और यहां पर भी देखिए दोनों में स्मॉल स्मॉल है, तो ये भी होमो हो गया, बट दोनों ही क्या है, रिसेसिव है, क्योंकि दोनों स्मॉल लेटर में है। और यहां पे आइए देखिए एक कैपिटल बी है, एक स्मॉल बी है, और कैपिटल वाला डोमिनेंट होता है तो स्मॉल वाला रिसेसिव होता है, पर दोनों क्योंकि मिक्स हो गए हैं, मिक्स हो गए तो हेट्रो हो गए हैं। हेट्रो शब्द किस लिए बनाया गया है, डिफरेंट, क्या different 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 gene से मिलके बना है, इसीलिए क्या है, हेट्रोजाइगस है। समझ गए अब आप। आइए देखें हम डोमिनेंट एलिलीज के बारे में। तो वो एलिली जो अपने आप को एक्सप्रेस कर पाती है, क्या अब आप बोलेंगे सर मेरे अंदर ऐसी कौन सी डोमिनेंट एलिली है, क्या तुम्हारी आंखों का रंग काला है, जरा चेक करो तो। हाँ मैं तुम लोग से कह रहा हूं, क्या तुम्हारे बाल ब्लैक कलर के हैं और स्ट्रेट हेयर हैं, कर्ली हेयर नहीं है तुम्हारे बाल, तो ये है डोमिनेंट कैरेक्टर। सर इसका मतलब, क्योंकि आप देखेंगे ज्यादातर आपके आसपास सारे दोस्त आपके और इवन आपके क्लासमेट्स भी, जरा चेक करके देख लीजिएगा, सोच के देख लीजिएगा मेरी, मेरे कहने पर, उनकी आंखें काली ही होंगी ज्यादातर आपके फ्रेंड्स की, क्योंकि ये एक डोमिनेंट एलिली है। सही सुना आपने, ये एक डोमिनेंट एलिली है। हेयर का स्ट्रेटिंग होना, हाँ कर्ली हेयर बहुत कम होंगे आपके क्लास में, सोच के देखिए कोई क्लास में कर्ली हेयर वाला बॉय या गर्ल है क्या?
क्या कहते हैं? अगर होंगे तो शायद कुछ एक दो, बहुत ज्यादा नहीं होंगे। क्या कहना चाहते हैं? तो ये डोमिनेंट है, ये एक ऐसा एलीली है जो क्या करता है, एक्सप्रेस करता रहता है अपने आप को दूसरे जनरेशन के दौरान, ठीक है ना। जैसे पी की बात करें, पी प्लांट की खास बात है टॉलनेस इसका, क्योंकि गार्डन पी, मटर का पेड़, वो ज्यादातर टॉल ही रहता है। हाँ, जो मटर आपने ठंडी में खाए थे उसकी बात कर रहा हूं। और जो एलीली क्या करता है, अपने आप को सब, अप, अपने आप को नेक्स्ट जनरेशन में ट्रांसफर नहीं कर पाता है, सप्रेस्ड हो जाता है। किसकी वजह से सप्रेस हो जाता है? वो होता तो है, वो जीन्स होता तो है, पर वो आने वाली जनरेशन में पास ऑन नहीं हो पाता है। नतीजा क्या होता है, उसे हम कहते हैं recessive. Recessive allele can not express itself, क्या? Can not express itself in the presence of the same recessive allele, ठीक है। जैसे रिसेसिव एलीली क्या है, ड्राफ्टनेस। ड्राफ्टनेस मतलब नाटा, छोटा। तो गार्डन पी में, हाँ पी मतलब मटर का पेड़, उसकी ड्राफ्टनेस उसका क्या है, रिसेसिव एलीली है उसका। चलिए जेनोटाइप और फेनोटाइप के बारे में समझेंगे। तो जब हम जीन्स के कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में, फिर से जब हम जेनेटिक मटेरियल के बारे में स्टडी करते हैं, जेनेटिक कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में जानते हैं कि किसी में किस, किस तरह के जीन्स मौजूद हैं, तो उसे कहते हैं जीनोटाइप। अर्थात जेनेटिक मटेरियल का टाइप बताओ, उसे कहते हो जेनेटिक, हाँ जेनोटाइप। और ये फेनोटाइप क्या होता है? फेनोटाइप बताता है किस तरह के कैरेक्टर्स हैं उसके अंदर। क्या चीज? किस तरह के कैरेक्टर हैं उसके अंदर, उसे कहते हैं फेनोटाइप। तो फेनोटाइप कैरेक्टर बताता है और जेनोटाइप क्या बताता है? जेनेटिक मटेरियल बताता है। क्लियर है? ये है डेफिनेशन उनकी। आइए एक एग्जांपल से समझते हैं। अगर टंग रोलर होंगे अगर कोई व्यक्ति, तो उसके अंदर क्या होगा? डबल आर कैपिटल होगा। देखिए आर आर दोनों ही कैपिटल है तो बोथ डोमिनेंट है, इसका मतलब वो कंफर्म टंग रोलर होगा। हाँ जरा चेक करके देखिए, हाँ अभी मेरे साथ लाइव बैठे हैं, चेक करके देखिए, अपनी टंग को यस रोल करके देखिए, जरा चेक करके देखिए, रोल हो पा रही है, पीछे से रोल कर पा रहे हैं? हाँ, अगर आप कर पा रहे हैं तो आप टंग रोलर हैं, क्योंकि ये सबसे कॉमन और डोमिनेंट फीचर है, डोमिनेंट एलीली है आप में, मेरे अंदर और ज्यादातर लोगों में। कुछ पर कुछ कुछ ही ऐसे आपके फ्रेंड्स होंगे, हाँ चेक करके देखिएगा, अपने क्लासमेट से बात करिएगा, पूछिएगा कि क्या वो टंग रोल नहीं कर पा रहे हैं क्या, वो नॉन रोलर होंगे, क्योंकि ये रिसेसिव, क्योंकि ये रिसेसिव फीचर है, रिसेसिव एलीली है। कुछ ही, कुछ ही केसेस में अपने आप को पा सकते हैं जहां दोनों ही स्मॉल आर होंगे। आइए देखें, तो जब एक कैपिटल आर है और स्मॉल आर है तो डोमिनेंट वाला ही, डोमिनेंट वाला ही फीचर फॉलो होगा। और डोमिनेंट फीचर क्या कहता है कि रोलर, आर कैपिटल है तो रोलर। अब देखिए दोनों ही स्मॉल आर हैं, अगर किसी के पास दोनों ही स्मॉल आर चले गए होंगे, किसी के जीन में दोनों ही स्मॉल आर चले गए होंगे, तो वो स्टूडेंट या वो आपका फ्रेंड क्या होगा, नॉन रोलर होगा, वो रोल नहीं कर पाएगा। चेहरा चेक करके देखिएगा, अपने क्लासमेट्स या फ्रेंड से पता करके देखिएगा और उनकी टंग को रोल करा के चेक करिएगा, ठीक है। <laughs> चेक करना। आइए तो होमोजाइगस की बात करते हैं। जब हम होमोजाइगस शब्द का इस्तेमाल करते हैं तो मैंने पहले ही बताया था, होमो शब्द मतलब होता है सिमिलर और जाइगस मतलब होता है पेयर। तो जब एक जैसे होंगे, जैसे दोनों आर या दोनों स्मॉल आर सेम होने चाहिए, और हेट्रो में क्या हो जाएगा, एक आर कैपिटल है एक स्मॉल है, तो हेट्रो हो गया, समझ गए, डिसिमिलर हो जाएगा। अगेन जेनोटाइप क्या बताता है, सेट ऑफ जीन्स बताता है। कीवर्ड है क्या, जेनोटाइप जीन्स बताता है, जबकि फेनोटाइप क्या बताता है, आपके अंदर कैरेक्टर बताता है, वो कैरेक्टर जो हम देख पाते हैं, हाँ वो कैरेक्टर जो हम देख पाते हैं उसे बताता है फेनोटाइप। आइए एक, एक पेडिग्री चार्ट आपको दिखाता हूं टंग रोलर का। क्या देखिए, मम्मी भी टंग रोल कर पा रही है, देखिए मम्मी टंग रोल कर पा रही है, पापा भी टंग रोल कर पा रहे हैं, पर देखिए डॉटर एक नॉन रोलर है। सही सुन रहे हैं आप, डॉटर नॉन रोलर है। ऐसा क्यों हुआ सर? आइए मैं इसको समझाता हूं इस पेडिग्री चार्ट से ही। फादर का, फादर का जेनेटिक टाइप है आर आर, देखिए जरा तो ध्यान से तो, और मदर का भी है आर और आर। तो जब ये जो क्रॉस ब्रीड हो रहा है तो कभी-कभी क्या होता है, ये स्मॉल और ये स्मॉल मिल जाते हैं, जैसा कि इस केस में हो रहा है, जैसा कि इस गर्ल चाइल्ड के केस में हो रहा है। ये जो गर्ल चाइल्ड है, ये वाली पहली वाली, ये रोलर नहीं है, ये टंग को रोल नहीं कर पाएगी, देखिए, क्योंकि दोनों स्मॉल आर है। अब जब दोनों सेम होता है तो हम उसे कहते हैं होमोजाइगस, ये तो कंफर्म हो गया। और क्योंकि दोनों स्मॉल आर है तो रिसेसिव ही ट्रेट मिलेगा, रिसेसिव ही फीचर मिलेगा। ये गर्ल चाइल्ड क्या नहीं कर पाएगी, टंग रोल नहीं कर पाएगी। अब इसमें क्या होगा, देखिए दोनों या तो कैपिटल आर आ गया या एक कैपिटल या एक, एक कैपिटल आर एक स्मॉल आर. कैपिटल आर जैसे ही आ जाएगा जिसके पास, इसका मतलब रोलर। अब वो चाहे दोनों हो चाहे एक सिंगल हो, अगर कैपिटल टर्म किसी के पास चला गया, कैपिटल मतलब डोमिनेंट, जैसे ही डोमिनेंट चला जाएगा तो वो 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 क्या करेगा, वो फीचर, वो ट्रेट क्या होगा, आने वाली जनरेशन में पास ऑन होगा। नतीजा ये भी रोलर है, ये भी रोलर है। देखा आपने, this is called as a pedigree chart दिखाना चाहते थे, डायग्राम से दिखाना चाहते थे। अब इसी को क्या कर सकते हैं, एक simple diagram of square, Punnett square से भी इसको शो कर सकते हैं। यही सेम चीज है, ध्यान से देखिए। अब आप देखिए, जब हम मदर और फादर की बात करते हैं तो पेरेंट्स को, एक को, एक को आपने शो कर दिया टॉप में, ये रहा मेल पेरेंट, ठीक है। मेल पेरेंट में देखिए दोनों ही कैपिटल आर दे दिया, इसका मतलब है ये एक डोमिनेंट, ध्यान दीजिए, ये, ये एक डोमिनेंट है एलीली। और ध्यान देखिए होमोजाइगस क्यों है, क्योंकि दोनों कैपिटल आर है। अब यहां आ जाइए, मदर की तरफ आ जाइए, ये है मदर। मदर के पास क्या है, एक कैपिटल आर एक स्मॉल आर। ध्यान दीजिएगा, एक कैपिटल आर है, कैपिटल आर आते ही क्या हो गया, ये भी क्या हो गया, डोमिनेंट एलीली हो गया, कैपिटल आर है, ठीक है। पर इसमें कैपिटल आर स्मॉल आर होने की वजह से ये हेट्रो हो गया, ठीक है। अब आइए देखिए, मिलाइए, मिक्स करिए, एक आर यहां से मिला, एक आर यहां से मिला, ये हो गया आर आर। नीचे वाला चेक करिए, ये कैपिटल वाला आर मदर फादर से मिल गया और स्मॉल वाला आर यहां से मिल गया। सिमिलरली यहां पे आ जाइए, again capital R and capital R, and last में आ जाइए this one capital R and small R. So अगर आप देखेंगे चारों ही, चारों ही क्या है, आर मौजूद है कैपिटल वाला, इसका मतलब है ऑल रोलर्स। क्या है, ऑल रोलर्स। ये चारों बच्चे मेरे इस वाले एग्जाम्पल में क्या होंगे, टंग रोलर होंगे, क्योंकि सब में एक कैपिटल आर मौजूद है, देख लीजिए। और जैसे ही कैपिटल आ जाता है वर्ड किसी में, तो वो क्या हो जाता है, डोमिनेंट, डोमिनेंट एलीली होता है, वो अपने आप को क्या करेगा, नेक्स्ट जनरेशन में शो करेगा। क्लियर है? तो ये शो करता है प्यूनेट स्क्वायर। आइए कुछ और जाने, कुछ ऐसे इनहेरिटेंस होते हैं जो मां या बाप पे डिपेंड करते हैं, अर्थात मेल फीमेल पे डिपेंड करते हैं। ऐसे, ऐसे इनहेरिटेंस को कहते हैं हम लोग सेक्स लिंक्ड इनहेरिटेंस। मतलब, मतलब कुछ ऐसे टर्म्स हैं, कुछ ऐसी बीमारियां हैं जो किसी एक पर्टिकुलर सेक्स को ही होती हैं, या तो मेल को ही होती है या फीमेल को ही होती है। तो वो जो मेल की बीमारी है वो मेल को ही पास ऑन होती है, रेयरली टू दी फीमेल होती है। समझ गए? नाम है सेक्स लिंक्ड इनहेरिटेंस, ठीक है। अब ये एक्स और वाई क्रोमोसोम्स पे डिपेंड करती है, किस पे? एक्स और वाई। अब ये एक्स लिंक्ड इनहेरिटेंस का एग्जांपल है कलर ब्लाइंडनेस, होमोफीलिया, ये पहला रहा हीमोफीलिया और कलर ब्लाइंडनेस। हीमोफीलिया कैसी डिजीज होती है? एक ऐसी डिजीज होती है जिसमें व्यक्ति का ब्लड लॉस अगर होना शुरू हो जाए, हाँ अगर कहीं से ब्लड कहीं से गिरना शुरू हो जाए, फॉर एग्जांपल उसको कहीं से हाथ कट जाए, छिल जाए, तो उसका ब्लड रुकता नहीं है, लगातार बहता रहता है। इसका मतलब है उसके डेथ होने की चांसेस बढ़ जाती है ब्लड लॉस से। ऐसे व्यक्ति को हीमोफीलिया कहते हैं, हम ब्लीडर के नाम से भी जानते हैं। ज्यादातर मैंने कहा ये सेक्स लिंक्ड डिजीज है, किसके, किस पर डिपेंड करती है? ये एक्स लिंक्ड इनहेरिटेंस पे डिपेंड करती है। ज्यादातर ये मेल में पाई जाती है, ध्यान दीजिएगा, ये मेल ओरिएंटेड डिजीज है, मेल में ही ज्यादा डिजीज पाई जाती है। वही सेम डिजीज एक और भी है, कलर ब्लाइंडनेस। हाँ डरिए मत, कोई बहुत बड़ी बीमारी नहीं है। कलर ब्लाइंडनेस में मेल्स को क्या प्रॉब्लम आती है, ये फीमेल को नहीं है, याद रखिएगा। इसीलिए लड़के कोई भी ड्रेस खरीदते हैं, जाते हैं शोरूम में लड़के, हाँ मेरे बॉयज जो जाते हैं, अरे भैया ये वाली जीन्स दो, वाली जीन्स दो, ब्लू दिखाओ। अब वो नेवी ब्लू है, स्काई ब्लू है, वॉयलेट ब्लू है, पता नहीं कौन कौन सा ब्लू का नाम लेते हैं, टिंटेड ब्लू है, फलां ब्लू, ये सब नहीं सुनते, बस ब्लू है, डेनिम है, लोग पहनो और चलते बनो। और गर्ल्स जाती हैं तो खूब इसमें छानबीन करती हैं। क्या कह रहा हूं, सही कह रहा हूं ना? क्योंकि ज्यादातर क्या है, ये मेल ओरिएंटेड डिजीज है जिसमें वो क्या करते हैं, बहुत कलर में डिफ्रेंशिएट नहीं कर पाते हैं। सही कह रहा हूं।
जैसे रेड और ग्रीन में मिक्स नहीं कर पाते हैं, वॉयलेट और ब्लू में नहीं डिफरेंस कर पाते हैं, इंडिगो में नहीं डिफरेंस कर पाते हैं। हाँ हाँ नीला है दे दो, this is called as colour blindness. चलो, तो मैं एग्जांपल देना चाहता था, ये बेसिकली क्या है, आ, मेल ओरिएंटेड डिजीज है, हीमोफीलिया मैंने बता दिया आपको। आइए अब आपको बताते हैं, जब हम एक सिंगल हाइब्रिड क्रॉस करते हैं, हम इसे कहते हैं मोनो हाइब्रिड क्रॉस। एक फीचर टॉलनेस या ड्राफ्टनेस, ध्यान से सुनिएगा, टॉलनेस, हाँ टॉलनेस या ड्राफ्टनेस। तो टॉलनेस और ड्राफ्टनेस एक फीचर है, एक फीचर है, इसके क्रॉस को कहते हैं मोनो हाइब्रिड। और जब आपको मोनो हाइब्रिड रेशियो याद करना होगा तो आपको याद करना पड़ेगा एफ टू जनरेशन में। एफ वन जनरेशन याद नहीं करना है, फिलहाल वन जनरेशन नहीं करना है, कौन सा करना है, एफ टू। तो mono hybrid ratio of plants, जैसे इसमें फेनेटिक फेनोटाइपिक रेशियो पढ़ेंगे तो थ्री इज टू वन हमेशा आएगा, इसका जेनोटाइपिक कैरेक्टर पढ़ेंगे, रेशियो पढ़ेंगे तो one is to two is to one ही आएगा। ये नंबर है, आपको ये नंबर आना चाहिए। कैसे आया ये नंबर, आइए एक एग्जांपल से समझते हैं। एक यूनिट स्क्वायर में देख लेंगे तो क्लियर हो जाएगा। देखिए एफ वन जनरेशन में क्या, एफ वन फिलैल वन, ये एफ जो वर्ड है फिलैल है, है ना। जब पहली जनरेशन में जब हाइब्रिड हुआ तो tallness T T into T T, जब क्रॉस ब्रीड हुआ तो जो निकला जनरेशन निकला वो ऑल टी टी निकला। क्या निकला, सारा ऐसा निकला टी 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 टी, मतलब टॉलनेस इसका क्या था, डोमिनेंट करेक्टर था, पर हेट्रोजाइगस था। अब आप देखेंगे इससे जो करेक्टर निकलेंगे वो कुछ इस तरीके से निकलेंगे, ध्यान से देखिएगा प्लीज आप। इसे कहते हैं एफ टू, ये है एफ टू में। अब आप देखिए थ्री इज टू वन क्यों है, तीन टॉल है डोमिनेंट, थ्री इज टू वन मतलब थ्री टॉल प्लांट्स होंगे, एक ड्राफ्ट प्लांट होगा। ये सब किसका एग्जाम्पल दे रहे हैं हम, ये एग्जाम्पल दे रहे हैं एक पी प्लांट का टॉलनेस से कंपेयर कर रहे हैं एफ टू जनरेशन, क्योंकि एफ वन जनरेशन तो ये रहा, वो रहा जिसमें टी टी आने वाला है, ठीक है, अर्थात टॉलनेस रहेगा और T T that is capital T and small T, ये हेट्रोजाइगस है, ये भी हेट्रोजाइगस है। अब इनके बीच में क्रॉस ब्रीड होगा तो ये प्रोड्यूस होगा। ये रहा हमारा फेनोटाइपिक रेशियो, और इसी में क्या है one is to two is to one कहां से आ गया, वन ये रहा पहला कैसा है होमोजाइगस, दूसरा देखिए ये रहा हेट्रोजाइगस, और तीसरा फिर से क्या रहा होमोजाइगस। ये होमोजाइगस डोमिनेंट है, ये होमोजाइगस रिसेसिव है। ये बता रहा है जेनेटिक मटेरियल के बारे में। So this is called as genotypic material. अब ये तो हो गया एक सिंगल हाँ, मोनो मतलब एक सिंगल कैरेक्टर की बात कर रहे हैं। अगर दो कैरेक्टर होते तो जैसे फॉर एग्जांपल टॉलनेस के बारे में भी समझ लेते हैं और रेड या रेड या येलो पॉड्स के बारे में। हाँ, प्लांट में रेड और येलो पॉड्स होते हैं या ग्रीन और येलो पॉड्स होते हैं फॉर एग्जांपल। तो अब दो दो फीचर्स के बारे में स्टडी कर रहे हैं, टॉलनेस ऑफ द प्लांट भी स्टडी कर रहे हैं, टॉलनेस है कि शॉर्टनेस है, और रेड ग्रीन पॉड है कि येलो पॉड है। अरे भाई ग्रीन रंग का सीड है कि येलो रंग का सीड है। तो दो दो फीचर को जब स्टडी कर रहे हैं तो हमारा नाम होता है डाई हाइब्रिड रेशियो। अब डाई हाइब्रिड रेशियो का फेनोटाइपिक नंबर है nine is to three is to three is to one. ध्यान दीजिएगा, nine is to three is to three is to one, पर इसका जेनोटाइपिक निकालना बहुत मुश्किल है, बहुत बहुत कॉम्प्लेक्स नंबर है। तो ये मेंडल जी जिन्होंने ये खोजा, हाँ, इन्होंने ये एक्सपेरिमेंट किस पे किया था? तो इन्होंने ये सारे एक्सपेरिमेंट जिस पे ये मैंने कहा tallness of the plant, shortness, सब पी पे ही किया। अब क्वेश्चन आता है सर पी पे क्यों किया, मैंगो पे क्यों नहीं कर दिया, एप्पल के प्लांट पे क्यों नहीं कर दिया सर? आइए आपको जवाब देते हैं। तो पी की खास बात होती है कि पी बहुत सारे वैरायटीज में पाया जाता है, बहुत सारे वैरायटीज ऑफ पी अवेलेबल है और उनके अल्टरनेटिव फॉर्म्स भी, अल्टरनेटिव रूप में भी मटर के पेड़ अवेलेबल हैं, और पी की प्योर वैरायटी भी, ट्रू और ओरिजिनल वैरायटी भी उपलब्ध है। समझ गए? क्योंकि जब तक प्योर नहीं अवेलेबल होगा आप उसमें क्रॉस ब्रीड नहीं करा पाएंगे। एंड लास्ट, पी को सेल्फ पॉलिनेट कराना भी आसान है, ठीक है ना। सेल्फ पॉलिनेट मतलब स्वयं अपने हाथ से पॉलिनेशन कर सकते हैं आप। और या तो क्या करेंगे, पी में अपने आप ही मेल फीमेल एक ही फ्लावर में पाया जाता है। हाँ, male part and female part, नतीजा इजी हो जाता है। और आप चाहें तो क्या कर सकते हैं, क्रॉस पॉलिनेशन खुद भी कर सकते हैं, आर्टिफिशियली कर सकते हैं। तो इसीलिए ऐसा संभव हो पाया। आइए आगे बढ़ते हैं, मेंडल्स लॉ ऑफ इनहेरिटेंस के लॉज। थोड़ा ध्यान से देखिएगा, ये लॉ बहुत काम आने वाले हैं। एज इट इज ऐसे लॉ भी पूछे जा सकते हैं, यू कैन बी आस्क्ड। पहला है लॉ ऑफ डोमिनेंस। तो ऐसा कहा जाता है कि अगर दो, हर बार कितने मैंने कहा दो होते हैं, एक नहीं दो, दो क्रोमोसोम साथ में होते हैं, पेयर में होते हैं, जैसे कि आप देख पा रहे हैं। तो ये जो दिखा रहा है कैपिटल टर्म दिखा रहा होता है कि ये डोमिनेंट है। डोमिनेंट क्या होता है? अगर किसी पेयर ऑफ कॉन्ट्रास्टिंग कैरेक्टर, जैसे मैं एक लिखूं आर और आर, इसमें भी आप देखिए एक कैपिटल आर है जो कि डोमिनेंट बताता है और ये स्मॉल आर है जो रिसेसिव बताता है। तो पेयर है तो जो क्या करता है, अपने आप को एक्सप्रेस कर पाता है, जो अपने आप को आने वाली जनरेशन में एक्सप्रेस कर पाता है उसे डोमिनेंट कहते हैं, और जो अनएक्सप्रेस रह जाता है रिसेसिव कहते हैं। ठीक है, तो अपने अपने अंदर बहुत सारे ऐसे डोमिनेंट तुम्हारे पास एलिलीज हैं, ट्रेट्स हैं जो तुम्हें देखने हैं, और तुम्हें कहां से मिले हैं, तुम्हारे पेरेंट्स से मिले हैं। आइए लॉ ऑफ सेग्रीगेशन। तो अगर कोई एक पेयर, एक पेयर ऑफ फैक्टर्स की बात करें तो ये जो पेयर ऑफ फैक्टर जब भी होंगे तो मैंने कहा था क्या होंगे, अकेले नहीं होंगे, ये पेयर ऑफ फैक्टर्स होते हैं, ये गैमेट के फॉर्मेशन के दौरान, गैमेट बनते समय, अर्थात मेल और फीमेल पार्ट के मिलने के दौरान, जैसे एग फीमेल का रिप्रोडक्टिव ऑर्गन है और स्पर्म मेल का है, जब ये जब मिल रहे होते हैं, जब ये मिल रहे होते हैं, दे डू नॉट ब्लेंड. क्या वो ब्लेंड नहीं करते हैं, बल्कि सेग्रीगेट या सेपरेट कर जाते हैं अलग-अलग गैमेट्स में। इसे कहते हैं लॉ ऑफ सेग्रीगेशन। इसका मतलब है जब हम जाइगोट फॉर्मेशन हो रहा होता है, मेल फीमेल का फ्यूज हो रहा होता है, उस दौरान ऐसा होता है, ठीक है। वो क्या नहीं करते हैं, दे डू नॉट ब्लेंड. ऐसा नहीं होता है कि वो ब्लेंड हो जाते हैं आपस में, बल्कि सेपरेटली क्या करते हैं, नए गैमेट्स में, डिफरेंट डिफरेंट गैमेट्स में चेंज हो जाते हैं। नेक्स्ट आता है लॉ ऑफ इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट। इसमें कहा गया है कि अगर दो पेयर ऑफ कैरेक्टर्स हैं तो इनके distribution of the allele of one, है ना, allele of the one character into another gamete is independent. इसका मतलब है इनका डिस्ट्रीब्यूशन पहले से डिसाइडेड नहीं होता है, बल्कि वो क्या होता है, इंडिपेंडेंट होता है, independent to the allele of other. इसका मतलब है आई का कलर का आईब्रो के डिस्ट्रीब्यूशन से कोई लेना देना नहीं है, समझ रहे हैं? आई का कलर का आईब्रो से कोई लेना देना नहीं है, दोनों के अलग-अलग क्या है, एलीलीज होंगे। आइए, कहां यूज होता है मेंडेल के लॉ, कहां काम आते हैं? तो मैंने कहा मेंडेल की लॉ की वजह से ही आज हम बता सकते हैं कि प्रोगाइनी कैसा होने वाला है। प्रोगाइनी मतलब होता है आने वाला स्पीशीज कैसे होने वाले हैं। और तो और हम स्टडी कर सकते हैं प्लांट और एनिमल्स के बारे में, और ये जान सकते हैं आने वाली स्पीशीज के प्लांट्स और एनिमल्स कैसे होंगे। आपको पता होना चाहिए कि आज हम जान सकते हैं कि जो आने वाला फीमेल, आने वाला जो मेल, सही सुने आप, मेल या फीमेल कौन है, ये पता कर सकते हैं बिकॉज ऑफ दिस। और तो और नए कॉम्बिनेशंस ऑफ प्लांट्स को हम प्रोड्यूस कर सकते हैं। कभी सुना है आम बहुत वैरायटीज के होते हैं, आपने सुना होगा तोतापुरी आम, लंगड़ा आम, आपुस आम। आपके शहर का कौन सा फेमस आम है मुझे बताइए। अगर आप कहते हैं मेंडल का, जिससे हम आने वाली स्पीशीज के बारे में भी जान सकते हैं। हाँ, न्यूबॉर्न जो आने वाला है उसको हम अभी से ही क्या कर सकते हैं, जान सकते हैं और अपनी मर्जी के हिसाब से उसमें चेंजेस ला सकते हैं। जैसे मैंने मैंगो का भी आपको एग्जांपल दिया। अब आता है म्यूटेशन। आपको पता है जब जापान में आ, हिरोशिमा और नागासाकी पे एटम बम गिराया गया तो क्या हुआ, म्यूटेशन हुआ। इतनी ज्यादा गामा रेज पैदा हुई, इतना ज्यादा रेडिएशंस निकला कि उससे चेंज इन जीन्स हो गया। सच कह रहा हूं, जीन्स का चेंज होना एक नॉर्मल बात नहीं है। तो म्यूटेशन से क्या होता है, हेरिडिटी मटेरियल ही क्या होता है, चेंज हो जाता है। जैसे कि एग्जांपल है सिकल सेल एनीमिया होना। ये एक तरह की बीमारी होती है, एक तरह की ब्लड डिजीज होती है जो कि जेनेटिक म्यूटेशन से हो रही है। हाँ, इसमें जो आरबीसी होती है वो कंप्लीट राउंड ना होकर के सिकल शेप हो जाती है। ऐसा लगता है जैसे मानो क्वेश्चन मार्क बना दिया गया है। हाँ, मैं दिखाऊं आपको सिकल कैसा होता है, कुछ इस तरीके से होता है सिकल शेप एनीमिया।
कुछ इस तरीके से, ओ ओ ओ ओ ओ, कुछ इस तरीके से होता है ऐसा, आहा, कुछ इस तरीके से। ये है सिकल। हाँ, लग रहा है बिग क्वेश्चन मार्क है। तो रेडियो एक्टिव रेडिएशन से जेनेटिक मटेरियल चेंज हो सकता है। So this brings to the end of the entire chapter genetic. One shot में आपका पूरा चैप्टर एक जगह आपके अपने sirtarunrupani में। और आपसे रिक्वेस्ट करूंगा 2024 के अगर आप मेरे सच्चे सुपरस्टार हैं और आप चाहते हैं ये सब कुछ, ये सारे नोट्स आपको दे दिए जाएं, तो एक प्रॉमिस करना पड़ेगा, वो है आपको अपने फ्रेंड्स, क्लासमेट्स सबको ये मटेरियल शेयर कर दीजिए। And let us together make another lovely community of superstars. हम आपके लिए एक्सक्लूसिव सेशंस ला रहे हैं, लाइव सेशंस ला रहे हैं, कहीं भी कोई भी यस फ्री सेशंस अवेलेबल नहीं है। ये सब कुछ आपके लिए पेड सेशन होना था, but I am providing them absolutely free. तो इसी विश्वास के साथ कि मेरे सच्चे सुपरस्टार्स जो अभी से डिसाइड कर चुके हैं कि उन्हें क्या करना है, क्या रिजल्ट लाना है, और अगर वो ये स्ट्रीमलाइंड है, अगर वो डेडिकेटेड हैं, तो सर तरुण आपके साथ हैं। जी हां, sirtarunrupani आपके साथ हैं, आपके ही वेलबींग के लिए। और ये प्रॉमिस करता हूं कि ये सेशन, ये साल एक बेहतरीन साल होने वाला है आपकी लाइफ का। आप मुझे नहीं, यस, इस पूरे साल को एंजॉय करेंगे, पूरे सेशंस को एंजॉय करेंगे और एक एक दिन, एक एक पल आप ग्रो करेंगे, आप लाइफ में सक्सीड करेंगे। इसी विश्वास के साथ आइए मिलके करते हैं तैयारी और मेरे सच्चे सुपरस्टार्स हो जाओ अपने बोर्ड के लिए अभी से तैयार, क्योंकि अगर लगता है तुम्हें कि अभी बहुत दिन है बाकी, तो सच में वो दिन बहुत नहीं लगेंगे जब ये दिन बीतने लगेंगे। और मेरा इस वीडियो को जब देख रहे होगे दोबारा, तिबारा या चौबारा, यस मैं सच कह रहा हूं, ये जब वीडियो दोबारा तिबारा देख रहे होगे, इसी सेशन की वीडियो को देख रहे होगे, और तब मेरी बात तुम लोगों को सच लग रही होगी, यकीन करो। तो चलिए मिलते हैं, bye. Please share with your friends, classmates जो अभी इस साल 24 में 24 बोर्ड के लिए आए हैं, उनके लिए मैं और आप मिलकर तैयारी करते हैं। चलिए बाय एंड टेक केयर।